तो हमारा आज की हेडिंग हो गई एसेंट of sap, यानी जल का रसारोहण। ठीक है, तो इससे पहले अपने एक वीडियो था, उसके अंदर अपन ने इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लिया था, जिसके अंदर अपन ने पढ़ा था कि रिंगिंग थ्योरी और जो स्टेन जो एक्सपेरिमेंट है इसके बारे में अपन ने पढ़ लिया था। तो थोड़ा बहुत उसको रिवाइज करेंगे। और जैसे एसेंट of sap कहते कैसे हैं, यानी जो प्लांट है, प्लांट क्या करेगा, सोइल से जो कैपिलरी जो वाटर है उसका क्या करेगा, एब्जॉर्बेशन करेगा। ठीक है, किसके माध्यम से, रूट हेयर के माध्यम से। ठीक है, अब जो प्लांट है, प्लांट क्या करेगा, जो वाटर है, वाटर का अपवर्ड मूवमेंट होगा, किसके अगेंस्ट होगा, जो ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसके अगेंस्ट वाटर का अपवर्ड मूवमेंट होगा, जिसे अपन क्या बोलेंगे, एसेंट of sap बोलेंगे। ठीक है, इसके अंदर जो sap है इसके अंदर क्या होगा, जो वाटर है वाटर के अंदर क्या होंगे, मिनरल भी घुले होंगे और वाटर है ही, तो इसे अपन क्या बोलेंगे, एसेंट of sap बोलेंगे। ये होगी इसकी डेफिनेशन। और इससे पहले अपन ने दो एक्सपेरिमेंट किए थे, एक का नाम था रिंगिंग एक्सपेरिमेंट और दूसरे का नाम था स्टेन एक्सपेरिमेंट या मेथड। ठीक है, रिंगिंग जो एक्सपेरिमेंट है इसके अंदर अपन ने क्या किया था कि दो प्लांट लिए थे, एक प्लांट के अंदर अपन ने फ्लोएम वाला पार्ट क्या कर दिया था, हटा दिया, और दूसरे वाला जो प्लांट है इसके अंदर अपन ने जो जाइलम वाला जो पोर्शन था उसको अपन ने क्या कर दिया, डैमेज कर दिया। ठीक है, तो अपने बारे में क्या देखा कि जो प्लांट, जो पहले वाला जो प्लांट है जिसका अपन ने फ्लोएम को क्या किया था, हटा दिया था, वो तो अभी क्या है, जिंदा है, और जिस जिस प्लांट का अपन ने जो जाइलम वाला पार्ट है उसको रिमूव किया था, वो जो प्लांट है अब क्या हो जाएगा, मुरझा जाएगा। ठीक है, और इसी प्रकार अपन ने स्टेन जो एक्सपेरिमेंट है इसके अंदर क्या देखा था कि अपन ने कोई प्लांट है उसको इओसिन के जो सॉल्यूशन है उसके अंदर अपन ने डाला, तो उसके बाद अपन ने सेक्शन काट के देखा तो जाइलम वाला जो पोर्शन है वो क्या मिला अपन को, रेड कलर का दिखाई दिया। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है इनसे अपन को क्या पता चला कि जो जाइलम है वो क्या करता है, जल का संवहन करता है, यानी जल को ऊपर ले जाने का काम कौन करेगा, जाइलम करेगा, न कि फ्लोएम करेगा। ठीक है, तो इसके बाद अपना आता है जाइलम है, जाइलम है, जाइलम के अंदर क्या है, जाइलम के चार एलिमेंट होते हैं। पहले क्या हो गई, ट्रेकिड हो गई, दूसरी क्या हो गई, वेसल्स हो गई, और तीसरी क्या है, जाइलम फाइबर्स हो गए, और चौथा क्या है अपना, जाइलम पेरेन्काइमा। ठीक है, वाहिका वाहिनिका, जाइलम रेशे और जाइलम मृदुतक। ठीक है, इसके अंदर अपन बात करें तो जो मेनली तो वाटर है, वाटर को ले जाने का काम या जो वाटर है उसका सेवन करने का काम कौन करेंगे, जाइलम और, अ, जाइलम की जो ट्रेकिड और जो वेसल्स है वो करेगी। और जो फाइबर है ये क्या करेगी, मैकेनिकल सपोर्ट का काम करेगी। ठीक है, यानी इसको क्या करेगी, यांत्रिक सहारा प्रदान करती है कोई भी प्लांट है उसको। और जो पेरेन्काइमा है ये क्या करेगी, जैसे स्टोरेज का काम करेगी। ठीक है, और इसके अंदर जो लिविंग सेल है, जाइलम है, जाइलम के अंदर क्या है, लिविंग जो टिश्यू है वो क्या होगा, पेरेन्काइमा ही होता है। ठीक है, जाइलम एक क्या है, कॉम्प्लेक्स प्रकार का टिश्यू होता है। ठीक है, जो ट्रेकिड है, ट्रेकिड की बात करें तो ये क्या है, spindle like, tubular, spindle like संरचना है, यानी क्या है, tubular, sorry spindle tubular like structure है। ठीक है, यानी इस प्रकार की स्ट्रक्चर है, सॉरी, ठीक है, इस प्रकार की क्या है, स्पिंडल ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर है, जिसके अंदर क्या है, पेरिफेरल, यहाँ पर क्या पाए जाएंगे, पिट पाए जाएंगे। जो पेरिफेरल जो वॉल है उसके ऊपर क्या पाए जाएंगे, पिट पाए जाएंगे। और ये जो पिट है, इन पिट के माध्यम से क्या होगा, यहाँ पे तो क्या होंगे, यहाँ पे तो एंड प्लग पाए जाएंगे। ठीक है, एंड वॉल पाए जाएंगे। ठीक है, जिनसे क्या होंगे, ये जो किनारे हैं वो क्या होंगे, बंद होंगे, जिससे वाटर का यहाँ से इसको वाटर नहीं जाएगा। तो जो वाटर है वो क्या करेंगे, जो एक ट्रेकिड से दूसरे ट्रेकिड के अंदर जाने के लिए क्या करेंगे, इसका जो माध्यम है वो क्या होगा, वाटर के जाने का वो क्या होगा, पिट होगा। यानी एक ट्रेकिड से दूसरे ट्रेकिड के अंदर वाटर जो जाएगा वो किसके द्वारा जाएगा, पेरिफेरल वॉल है उसके ऊपर जो पिट पाए जाते हैं उसके द्वारा जाएंगे। ठीक है, मान लीजिए क्या है, ये जो दो क्या है, जैसे मान लीजिए दो क्या है, अपनी ट्रेकिड है, तो इसके जो पेरिफेरल जो वॉल है उसके ऊपर क्या पाए जा रहे हैं, पिट पाए जा रहे हैं। तो इससे क्या होगा, एक ट्रेकिड से दूसरे ट्रेकिड के अंदर क्या होगा, वाटर चला जाएगा, ठीक है। इसके बाद अपन वेसल की बात करें तो वेसल है ये क्या होगा, एक होलो ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, ठीक है। ये क्या होगा, एक होलो ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर जो एंड वॉल है वो क्या होंगे, एब्सेंट होंगे। तो ये क्या है, एक पाइप नुमा स्ट्रक्चर है जो कि क्या है, सीधी है, इसके अंदर कोई ऐसे पिट जैसी स्ट्रक्चर नहीं पाई जाए <clears throat> नहीं पाई जाएगी। तो ये क्या है अपनी एक होलो ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर है जिससे वाटर क्या होगा, ऊपर की ओर अपवर्ड मूवमेंट करेगा, ठीक है। और जो फाइबर है, फाइबर क्या है, लिग्निफाइड इसकी जो फाइबर है, जाइलम फाइबर है, इसके ऊपर क्या होगा, इसकी जो वॉल है इसके ऊपर क्या होगा, लिग्निन का जमाव पाया जाएगा, ठीक है। और मेन काम तो क्या है इसका, मैकेनिकल सपोर्ट, सपोर्ट का। और इसके बाद अपना आएगा जाइलम पेरेन्काइमा, इसका मेन काम क्या है, स्टोरेज का है, ठीक है। तो ये हो गया अपना जाइलम के बारे में। अब अपन बात करते हैं आगे। इसके बाद अब हम जानेंगे कि एसेंट of sap है, इसकी मैकेनिज्म क्या होती है। इससे पहले अपने दिमाग के अंदर दो क्वेश्चन आते हैं कि पहला तो जी अपने देखा था कि वाटर का जो मूवमेंट होता है वो क्या होता है, ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसके क्या होता है, अगेंस्ट होता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा बात क्या है कि जो वाटर है, वाटर का मूवमेंट ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसके अगेंस्ट भी होता है, न केवल जो वाटर का कॉलम पाया जाता है वो भी क्या होता है, स्टैंड बाई रहता है, ठीक है, यानी क्या होता है, खड़ा रहता है, ठीक है। वाटर का जो स्टैंड है या कॉलम है वो क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट खड़ा भी रहता है, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है, उसको अपन आगे देखेंगे, जानेंगे कैसे ये जो मैकेनिज्म है इनके माध्यम से देखेंगे। तो ठीक है, तो हमारा आपका टॉपिक हो गया mechanism of ascent of sap, ठीक है। तो इसके अंदर इसको जो मैकेनिज्म है एसेंट of sap, इसको समझाने के लिए तीन थ्योरी दी गई। पहली थी Vital theory, दूसरी है root pressure theory, तीसरी है physical pressure ठीक है, इसके लिए तीन थ्योरी दी गई, root pressure theory, physical pressure या फोर्स कुछ भी लिख दें, physical force. ठीक है, तीन दी गई, पहली हो गई vital theory, दूसरी हो गई root pressure theory, तीसरी हो गई physical force theory. तो इनको अपन एक एक करके देखेंगे। पहली है अपनी वाइटल या vital theory. इसके अंदर क्या होगा कि जो प्लांट है, प्लांट के अंदर जो वाटर का जो मूवमेंट होगा वो किसकी, किसके कारण होगा, यानी एसेंट ऑफ जो सेब है किसके कारण होगा, जो लिविंग सेल है उनके कारण होगा। जैसे अपने जाइलम है, जाइलम के अंदर क्या है, पेरेन्काइमा की जो सेल है वो क्या होती है, एकमात्र लिविंग सेल होती है। तो इसके अंदर क्या है, जो लिविंग सेल है उनकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी के कारण क्या होगा, एसेंट ऑफ sap होगा। ठीक है, तो इसके अंदर सीधा सा है, जो लिविंग सेल है उनके कारण क्या होगा, उनकी बायोलॉजिकल जो एक्टिविटी है या उनके कारण क्या होगा, एसेंट ऑफ sap होगा। ये क्या है अपना vital theory के अकॉर्डिंग है। ठीक है, तो इसके पक्ष में जैसे कुछ वैज्ञानिकों ने जैसे इसके पक्ष में कुछ थ्योरी दी, जैसे एक अपनी थ्योरी है रिले पंप थ्योरी आ गई। ठीक है, इसको दिया था गोडलेवेस्की ने। ठीक है, इसको दिया था गोडलेवेस्की ने। उसने क्या बताया कि जो जाइलम है, जाइलम के अंदर इसने, इसने क्या बताया कि जो जाइलम है, जाइलम की जो पेरेन्काइमा की जो सेल है, इसके, इसने क्या बताया, जो जाइलम है, जाइलम की, की जो पेरेन्काइमा जो सेल है वो क्या होती है, अपनी लिविंग सेल होती है। ठीक है, जो पेरेन्काइमा की जो सेल है इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर, इसके अंदर क्या होगा, आवर्ती रूप से या रेथमिक रूप से क्या होगा, इसके अंदर जो ऑस्मोटिक जो कंसंट्रेशन है इसके अंदर क्या होगा, चेंज होगा। ठीक है, ठीक कंसंट्रेशन है उसके अंदर क्या होगा, आवर्ती रूप से क्या होगा, चेंज होगा। तो जिसके कारण क्या होगा, जो एसेंट of sap है वो क्या होगा, ठीक है। यानी क्या है, जो पेरेन्काइमा की जो सेल है जाइलम की, उसके अंदर क्या होगा, आवर्ती रूप से क्या होगा, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन के अंदर चेंज होगा, यानी कभी कम होगी कंसंट्रेशन, कभी क्या होगी, ज़्यादा होगी, जिसके कारण जो वाटर है वो क्या होगा, ट्रेकिड और वेसल तक जाएगा, यानी उसका क्या होगा, एसेंट of sap होगा। तो यहाँ पे जो एसेंट of sap, sap का जो मूल कारण किसे बताया अपना, जो पेरेन्काइमा की जो सेल है उसके अंदर होने वाला जो ऑस्मोटिक जो कंसंट्रेशन के अंदर आवर्ती चेंज है उसको बताया है, या जो रिले पंप है उसको बताया है, यानी क्या है, एक पंप की भांति काम कर रहा है, ठीक है। तो गोर्डलेवस्की ने ये मेन रीजन बताया है। इसके बाद आते हैं अपने दो नंबर वैज्ञानिक आते हैं जिन्होंने दिया पल्सेशन थ्योरी दी। दो नंबर वैज्ञानिक है अपने सर जगदीश चंद्र बोस, ठीक है। इन्होंने क्या बताया, इन्होंने एक प्लांट लिया, प्लांट के अंदर इन्होंने क्या किया, एक तो गैल्वेनोमीटर लिया, एक प्लांट लिया, एक नोब ली, ठीक है। और उन्होंने क्या देखा कि जैसे प्रोब है, प्रोब को जैसे प्लांट है, प्लांट की जो इनर मोस्ट कॉर्टेक्स की जो इनर मोस्ट जो लेयर है उसके अंदर क्या होता है, पल्सेशन पाया जाता है। अब जब पल्सेशन होगा तो क्या होगा, गैल्वेनोमीटर जो है उसके अंदर रीडिंग आती है, ठीक है। तो इसने एक प्रयोग किया था। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या बताया कि जैसे ह्यूमन है, ह्यूमन के अंदर क्या होता है, हार्ट होता है, हार्ट के अंदर क्या होता है, पल्सेशन होता है, जिसके कारण क्या होगा, जो ब्लड है पूरे शरीर के अंदर क्या होता है, क्या होता है, जैसे चला जाता है, ठीक है। ब्लड का सर्कुलेशन पूरे शरीर के अंदर होता है। उसी प्रकार क्या होता है, जो कॉर्टेक्स की जो इनर मोस्ट जो सेल है इसके अंदर क्या होगा, एंडोडर्मिस से पहले की और कॉर्टेक्स की सबसे अंदर वाली जो लेयर है उसके अंदर क्या होगा, पल्सेशन पाया जाएगा, जिसके कारण जो वाटर है, वाटर का क्या होगा, एसेंट of sap या वाटर का क्या होगा, अपवर्ड मूवमेंट होगा, ठीक है। लेकिन ये जो थ्योरी है जो सर जगदीश चंद्र बोस ने दी थी, इसको अन्य किसी वैज्ञानिक ने सिद्ध नहीं किया या दूसरे जो वैज्ञानिक है वो इसको सिद्ध नहीं कर पाए, तो इसलिए इसको क्या कर लिया गया, नेगलेक्ट कर दिया गया। तो इसका जो Vital theory है इसको अपन दूसरे तरीके से भी देखें तो ये जो थ्योरी है इसके अंदर क्या है, कुछ ऑब्जेक्शन है। ऑब्जेक्शन क्या है, Vital theory क्या कहती है या Vital theory क्या कहती है, इसके अंदर क्या है, लिविंग सेल को आधार मानकर क्या है बताया गया है कि लिविंग सेल के कारण क्या होता है, ascent of sap होता है। लेकिन <clears throat> अपने प्लांट की जो जाइलम है, जाइलम है, जाइलम की जो लिविंग सेल है उसको अपन किसी भी माध्यम से अगर डेड कर दे तो भी क्या है, वाटर का एब्जॉर्बेशन उसके अंदर होगा या वाटर का जो ascent of sap है या जल का जो रसारोहण है वो क्या होगा, कंटिन्यू लगातार जारी रहता रहेगा। तो ये जो Vital theory है इसको ज़्यादा वैल्यू नहीं दी गई, ठीक है। इसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। नंबर दो है अपनी root pressure theory, ठीक है। Root pressure theory इसके अंदर क्या है <clears throat> कि जो रूट है, रूट के अंदर जो पाया जाने वाला जो जाइलम है उसके अंदर क्या होगा, रूट प्रेशर क्या होगा, डेवलप होगा, ठीक है। रूट प्रेशर क्या होगा, डेवलप होगा, और इसी प्रेशर के कारण क्या होगा, जो वाटर है उसका क्या होगा, अपवर्ड मूवमेंट होगा, ठीक है। इस थ्योरी, ये, ये थ्योरी क्या बोलती है कि जो जाइलम है, जाइलम के अंदर जो रूट पाया जाता है, सॉरी जो रूट है, रूट के अंदर जो जाइलम पाया जाता है उस जाइलम के अंदर रूट प्रेशर क्या होगा, डेवलप होगा, और उसी रूट प्रेशर के कारण क्या है, जो वाटर है, वाटर का क्या होगा, रसारोहण या ascent of sap होगा, ठीक है। लेकिन इसके भी कुछ ऑब्जेक्शन है। ये जो थ्योरी है छोटे प्लांट तक तो क्या हो सकती है, लागू हो सकती है, लेकिन प्लांट है जैसे जिम्नोस्पर्म है उनकी हाइट क्या होती है, 300 से 400 क्या होती है, फुट तक पाई जाती है। तो इस प्रकार के प्लांट में ये जो थ्योरी है वो लागू नहीं होगी, क्योंकि इतना प्रेशर डेवलप नहीं हो पाता कि टॉप ऐसे प्लांट जो हाई, बहुत ज़्यादा हाइट वाले जो प्लांट हैं उनके अंदर क्या है, वाटर टॉप पार्ट तक पहुँच सके रूट प्रेशर के कारण। और जैसे कुछ प्लांट है, जैसे स्कूलेंट जो प्लांट है, इनके अंदर क्या होता है, रूट प्रेशर क्या होगा, एब्सेंट होगा, तो उनके अंदर वाटर का रसारोहण कैसे होगा, यह भी एक ऑब्जेक्शन वाली बात आ गई, ठीक है। तो ये क्या है, छोटे जो प्लांट है उसके ऊपर तो लागू हो सकती है, लेकिन जो हाई, बहुत ज़्यादा हाइट वाले जो प्लांट है उनके ऊपर लागू नहीं होगी। और ऑब्जेक्शन भी इसके है कि कुछ कुछ क्या है, जो प्लांट है उनके अंदर रूट प्रेशर देखा ही नहीं गया है, तो इसके अंदर क्या होगा, एसेंट of sap कैसे होगा, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन खड़ा हो जाता था। इसके बाद अपनी तीन नंबर थ्योरी है physical force theory, ठीक है। इसके अंदर जो physical force जो थ्योरी है, इसके अंदर क्या होगा, जो वाटर है, वाटर का रसारोहण या जो जल का रसारोहण है वो किसके कारण होगा, जो विभिन्न प्रकार के जो फिजिकल जो फोर्स है उसके कारण क्या होगा, जल का रसारोहण होगा या जल का एसेंट of sap होगा, यानी जल का अपवर्ड मूवमेंट होगा, ठीक है। तो इसके पक्ष में तीन चार थ्योरी दी गई। तो पहली जो थ्योरी है वो है अपनी कैपिलरी फोर्स थ्योरी, ठीक है। इसे दिया था बोम नामक वैज्ञानिक ने, ठीक है, बोम नामक वैज्ञानिक ने दिया। इसने क्या बताया कि जो प्लांट के अंदर पाए जाने वाले जो वेसल्स है, ठीक है, वेसल्स है, उसके अंदर क्या होगा, वो क्या करेगी, कैपिलरी की भांति काम करेगी। जो जाइलम है, जाइलम के अंदर पाए जाने वाले जो वेसल्स है वो क्या करेगी, कैपिलरी की भांति व्यवहार करेगी। जैसे अपन देखते हैं कि कैपिलरी है, कैपिलरी को किसी बीकर के अंदर रखें तो वाटर है वो क्या होगा, कैपिल मान लीजिए क्या है, एक कोई बीकर है, इसके अंदर वाटर है और मान लीजिए इसको अपने क्या मान लिया, कैपिलरी है, तो इसको इसके अंदर रखेंगे तो एक सिरा क्या है, वाटर के अंदर डूबा हुआ है और दूसरा सिरा क्या है, ओपन है, ठीक है, दूसरा सिरा क्या है, ओपन है। तो इसके अंदर क्या होगा, जो वाटर है कैपिलरी के अंदर क्या होगा, पहुंचेगा, यानी ऊपर की ओर क्या करेगा, चढ़ेगा, ठीक है। तो इसी तरह इसने क्या बताया बोम ने कि जो कैपिल, जो वाटर है, वाटर क्या करेगा, जो वेसल्स है वो किसकी भांति काम करेगी, कैपिलरी की भांति काम करेगी। जो इन, इन वेसल्स के अंदर क्या होगा, कैपिलरी क्या होगा, इनके अंदर कैपिलरी फोर्स डेवलप होगा, ठीक है। ये जो कैपिलरी है, कैपिलरी की भांति, जो सॉरी जो ये वेसल्स है कैपिलरी की भांति व्यवहार करेगी और इनके अंदर क्या होगा, कैपिलरी फोर्स से डेवलप होगा, जिसके कारण क्या है, वाटर है वो क्या करेगा, अपवर्ड, अपवर्ड मूवमेंट क्या करेगा, करेगा, ठीक है। लेकिन इसके अंदर ऑब्जेक्शन आ गए। ऑब्जेक्शन क्या आया कि अपने मान लिया अभी आपको बताया, अपने इसको क्या माना था, बीकर जिसके अंदर क्या था, वाटर भरा हुआ था, और इसको अपने क्या माना था, कैपिलरी माना था। इसका एक सिरा क्या होता है, डूबा हुआ होता है, ठीक है, और दूसरा सिरा क्या होता है, ओपन रहता है, जिसके कारण क्या होता है, वाटर ऊपर की ओर मूवमेंट करता है, ठीक है। लेकिन जो वेसल्स है, वेसल्स के अंदर जो वेसल्स का एक सिरा है वो क्या होता है, पानी के अंदर डूबा हुआ नहीं रहता, ठीक है। जो रूट है, रूट हेयर है, वो क्या होता है, पानी के अंदर डूबा हुआ रहता है, ठीक है। और पहला ऑब्जेक्शन हो गया, क्या हो गया कि वेसल्स है, इसका एक सिरा वाटर के अंदर कंप्लीट रूप से डूबा हुआ नहीं होता। और जो कैपिलरी जो फोर्स है वो कब डेवलप होगा कि एक जो एंड है वो क्या होगा, ओपन होगा, ठीक है, और जो इससे वाटर जो ऊपर की ओर जाएगा वो क्या होगा, फुल हाइट तक नहीं जाएगा, ठीक है, यानी यहाँ तक नहीं आएगा, यहाँ तक भी रह सकता है, यहाँ तक भी रह सकता है, ठीक है। तो ये क्या हो गए, इसके ऑब्जेक्शन हो गए, ठीक है। इसके बाद आता है इम्बाइबेशन थ्योरी। इम्बाइबेशन जो थ्योरी है इसके अंदर क्या है, इसको दिया था सेक नामक वैज्ञानिक ने। किसने दिया, सेक दो नामक जो वैज्ञानिक है इसने दिया था। इसने क्या बताया कि जाइलम के अंदर जो पाए जाने वाली जो वेसल्स है, ठीक है, जाइलम के अंदर जो पाए जाने वाली जो वेसल्स है उसकी जो वॉल है वो क्या करती है, वाटर का एब्जॉर्बेशन करती है, ठीक है, और उसके कारण क्या करेगा, वाटर है ऊपर की ओर चढ़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अपने पीछे लास्ट के अंदर पढ़ा था कि जो वाटर है, रिंगिंग थ्योरी के अंदर अपने पढ़ा था कि वाटर है वो तो जो वेसल्स है उसकी ल्यूमेन के द्वारा क्या होता है, ऊपर की ओर चढ़ता है। इसका ऑब्जेक्शन क्या हो गया कि वाटर है वॉल के द्वारा ऊपर की ओर न चढ़कर किसके द्वारा होगा, ल्यूमेन ऑफ वेसल्स, यानी जो वेसल्स है उसकी ल्यूमेन के द्वारा वाटर क्या ऊपर की ओर चढ़ता है, न कि वॉल के द्वारा या भित्ति के द्वारा, ठीक है। तो ये इसका ऑब्जेक्शन हो गया। तीन नंबर है अपना एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर थ्योरी, ठीक है। ये क्या कहता है कि एटमॉस्फेरिक दाब डेवलप होगा तो उसके कारण क्या होगा, एटमॉस्फेरिक जो दाब है या वातावरणीय जो दाब है, वायुमंडलीय जो दाब है, जब डेवलप होगा तो इसके कारण क्या होगा, वाटर है ऊपर की ओर मूवमेंट करेगा, ठीक है। अब क्या होता है, जो रूट है, रूट के अंदर क्या होगा, जाइलम होगा, ठीक है। वहां तो अपन देखेंगे कि एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है वहां तो डेवलप ही नहीं होगा, और वहां डेवलप नहीं होगा तो ये थोड़ी वहां पे क्या हो जाती है, इसके ऊपर क्या हो जाता है, ऑब्जेक्शन स्टार्ट, ऑब्जेक्शन आ जाता है कि वहां रूट के अंदर कोई एटमॉस्फेयर स्फेरिक जो प्रेशर है वो डेवलप ही नहीं होगा तो वाटर का मूवमेंट कैसे होगा। तो ये थ्योरी इस कारण क्या हो जाती है, यहाँ भी इसके ऊपर क्या हो जाता है, ऑब्जेक्शन आ जाता है, ठीक है। इसके बाद अपन आगे पढ़ते हैं, तो ये तीन थ्योरी हो गई, capillary force theory, imbibition force theory, sorry imbibition theory और एटमॉस्फेरिक प्रेशर थ्योरी। इसके बाद, इसके बाद अपना है physical force theory का जो चौथा जो, जो चौथे जो थ्योरी है उसके बारे में अपन देखने हैं, जो है क्या है, transpiration pull and cohesive adhesive theory, ठीक है। इसका पहला जो पार्ट उसको पढ़ेंगे अपन, कोहेसिव एंड एडहेसिव, ये क्या होता है उसके बारे में अपन देखते हैं। इसको दिया था डिक्सन और जोली ने, ठीक है। और सबसे पहले अपन देखेंगे कि जो कोहेसिव है फोर्स वो क्या होता है, इसके अंदर क्या होगा, कोहेसिव फोर्स के अंदर ये जो फोर्स है वो क्या होगा, सिमिल, सिमिलर जो मॉलिक्यूल है उनके बीच लगेगा। जैसे वाटर वाटर है और ठीक है, क्या होगा, सिमिलर जो मॉलिक्यूल है उनके बीच में लगेगा। जैसे क्या है, जल के दो अणु हैं उनके बीच में लगेगा, वो क्या है आपस में समान है, ठीक है। इसके बाद क्या है, एडहेसिव जो फोर्स है वो क्या होगा, डिफरेंट जो मॉलिक्यूल है उनके बीच में लगेगा। जैसे क्या हो गया, जो एक तो वाटर का मॉलिक्यूल हो गया और दूसरे के हो गया अपना जो वॉल है, उन दोनों के मध्य जो लगने वाला जो फोर्स है वो क्या होगा, क्या होगा अपना को, सॉरी क्या होगा, एडहेसिव फोर्स होगा, ठीक है। अब क्या होगा, कोहेसिव फोर्स के अंदर तो क्या होगा, जो वाटर वाटर है वो मॉलिक्यूल आपस में क्या हो गए, ऐड हो गए, और जो एडहेसिव है इसके अंदर क्या है, जो डिफरेंट मॉलिक्यूल है इनके अंदर क्या होगा, ये लगेगा। तो इस प्रकार इस फोर्स के कारण क्या हो गया कि जो अपने शुरू में देखा था कि जो वाटर का कॉलम कैसे बनता है, किस फोर्स के कारण बनता है, तो वो क्या है, इन दोनों फोर्स के कारण क्या होगा, वाटर का कॉलम का निर्माण हो जाएगा, ठीक है। वेसल्स के अंदर जो पाया जाने वाला जो वाटर का कॉलम है वो इन दोनों फोर्स के कारण क्या होगा, डेवलप हो जाएगा। तो ये क्या है, वाटर कॉलम का निर्माण करते हैं, ठीक है। इसके बाद अपन देखते हैं ट्रांसपायरेशन पुल, ठीक है। ये क्या होता है, इसको अपन इस डायग्राम के माध्यम से देखेंगे कि मान लीजिए क्या है, एक कोई प्लांट है, ये इसकी लीफ है, इसका स्टेम है और इसकी रूट है, रूट है, इसके अंदर क्या है, रूट हेयर पाए जा रहे हैं। ये क्या है अपना रूट हेयर है, ठीक है। अब क्या है, बाहर क्या है, टेम्परेचर हाई है। टेम्परेचर हाई होगा तो क्या होगा, जो वाटर है, वाटर का क्या, वाटर क्या करेगा, वायुमंडल के अंदर ट्रांसपायरेशन के द्वारा निकल जाएगा, या वाटर का, वाटर की प्लांट के अंदर क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, ठीक है। अब क्या होगा, जो मेसोफिल की जो सेल है उससे क्या हो गया, वाटर है वो ट्रांसपायरेशन के थ्रू क्या हो गया, बाहर चला गया स्टोमेटा से। अब क्या होगा, जो मेसोफिल की जो सेल है उसके अंदर क्या हो, हो गई, अपनी वाटर की कमी हो गई, ठीक है। वाटर की कमी हो गई तो मेसोफिल की जो सेल है उसके अंदर क्या हो गई, उसकी मेसोफिल है, मेसोफिल की जो सेल है उसके अंदर क्या है, वाटर जो है बाहर की ओर चला गया। इससे क्या होगा, जो डीपीडी है इस मेसोफिल की सेल की क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी, ठीक है। अब मेसोफिल सेल की डीपीडी हाई हो जाएगी। मान लीजिए यहाँ पे क्या है, कोई मेसोफिल की सेल है उसकी क्या होगी, डीपीडी हाई हो गई, ठीक है। ये कोई सेल है, इससे वाटर क्या हो गया, निकल गया। अब इसकी क्या होगी, डीपीडी हाई हो गई। जो ये जो सेल है इसके पास वाली सेल, इसके अंदर क्या है, वाटर हाई है, तो वाटर क्या होगा, लो डीपीडी से हाई डीपीडी और क्या करेगा, मूवमेंट करेगा, तो वाटर वो क्या हो जाएगा, ऐसे चला जाएगा, ठीक है। अब, अब इसके अंदर क्या है, वाटर की कमी हो गई और इसके अंदर क्या हो गया, एक टेंस क्रिएट हो गया। तो इसके अंदर वाटर की कमी हो गई तो इसकी जो पास वाली जो सेल है वो क्या करेगी, इससे वाटर क्या करेगा, मूवमेंट करेगा। तो इस प्रकार क्या होगा, वाटर है, वाटर का मूवमेंट होता रहेगा, ठीक है। और ये जो टेंस या जो तनाव उत्पन्न हो रहा है वो कहाँ तक आ जाएगा, रूट हेयर तक आ जाएगा। और इस प्रकार जो रूट हेयर है वो रूट हेयर बाहर से क्या कर लेगा, वाटर का क्या कर लेगा, एब्जॉर्बेशन कर लेगा। और इस प्रकार क्या होगा, जो वाटर है उसका क्या होगा, एसेंट ऑफ शेप होगा, ठीक है, ठीक है। ये हो गई अपनी ट्रांसपायरेशन पुल थ्योरी। इसके अंदर क्या होगा कि जो सेल है, सेल मेसोफिल की सेल है उसके अंदर क्या होगा, वाटर ट्रांसपायरेशन के थ्रू बाहर निकल जाएगा, जिससे क्या होगा, मेसोफिल की सेल के अंदर क्या होगा, एक टेंस क्रिएट होगा, जिससे इस टेंस के कारण क्या है, जो पास वाली जो सेल है उससे क्या होगा, वाटर मेसोफिल की सेल एब्जॉर्ब करेगी।
अब उसके अंदर क्या हो जाएगा, टेंस क्रिएट हो जाएगा, तो इस प्रकार क्या बन जाएगा, एक कॉलम का निर्माण हो जाएगा। और लास्ट में क्या हो जाएगा, ये जो टेंस है वो कहाँ तक आ जाएगा, रूट हेयर तक आ जाएगा। और जो रूट हेयर है वो क्या कर लेगी, बाहर से वाटर का एब्जॉर्ब कर लेगी। इस प्रकार क्या है, वाटर प्लांट के टॉप पार्ट तक चला जाएगा, ठीक है। इसके पक्ष में कुछ प्रमाण है, जैसे क्या है, ये जो हाई प्लांट है जिनकी क्या है 300 से 400 जो फुट जो हाइट पाई जाती है, उनके अंदर क्या है 20 एटमॉस्फेरिक तक जो दाब पाया जाता है वो देखा गया है। एक एटमॉस्फेरिक जो दाब है उसके कारण क्या होता है, 35 फीट तक क्या होता है वाटर का लगभग 35 फीट तक क्या होता है मूवमेंट होता है। तो 20 एटमॉस्फेरिक बहुत बहुत हाई ज़्यादा हो गया, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर देखा गया है। इसके अगेंस्ट भी कुछ है, जैसे इसके अंदर क्या है, अगेंस्ट क्या है, ये होगा कभी जब ट्रांसपायरेशन की जब जो रेट है वो क्या होगी, बहुत ज़्यादा हाई होगी, तभी क्या होगा, ये होगा।